फ्रेंड्स मेरे पास एक LED TV आया था 32 इंच का जिसमें Samsung का पैनल लगा हुआ था तो आप देख सकते हो इसमें SM4186 IC लगी हुई है तो Samsung का पैनल है तो मैंने सोचा क्यों न जो है इस पैनल के बारे में और जनकरी आप सब के साथ सेर कर दूँ वैसे इससे पहले भी जो है Samsung के पैनल के उपर जो है मेरा वीडियो है एक उस वीडियो को देखने के बाद बहुत सारे फ्रेंड्स का कमेंट्स आया था कि सर एक कोई ऐसा वीडियो बनाईए जिसमें आपने इस पैनल के बारे में डीप में थोड़ी जनकरी हो इसका सिम्टम देखा भी नो डिस्प्ले का फॉल्ट है बेक लाइट ओके है तो फॉल्ट कैसे रिमूब होगा उसकी जनकरी से पहले मैं अपने बारे में बता दूँ मैं जहिर खान LCD LED TV ट्रेनर मुंबई से फ्रेंट्स मैं मुंबई में जैडम इंस्ट्यूट के नाम से क्लासेच चलता हूं जिसमें LCD LED TV की ट्रेनिंग देता हूं और वो बहुत ही कम समय का कॉर्स रेता है आप चाहें तो मुझसे LCD LED TV की ट्रेनिंग ले सकते हैं अगर आप LCD LED TV की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो मुझे कॉल कर सकते हैं और फ्रेंड्स आप सबके लिए good news है कि हमने जो है बहुत सारे फ्रेंडों के request के सुनते हुए उसको ध्यान में रखते हुए paid group इस्टार्ट कर दिया है और paid group जो है हमारा परमंत 500 रुप्या है और अगर आप एक साथ के लिए 6 महिने का payment करते हैं तो उसका सिर्फ 25 रुप्या ही है जिसका aid मैंने अभी आपको दिखाया था paid group में जो support हम लोग देते हैं वो WhatsApp और Telegram पे देते हैं जिन जिन TV रिपेर में आप फसते हैं उसमें हम आपको guide करते हैं तो जैसा कि friends आप यहां पे देख पा रहे हैं हमने set को open कर दिया है और उसके अंदर ये Samsung का पैनल लगा हुआ है तो इस पैनल में किस side में sorting है और उस setting sorting कैसे remove होगा को मैं आपके साथ अभी इस वीडियो में share करूँगा साथ मैं इस पैनल में कहां कहां पे कितने बोल्टे जाने चाहिए वो भी मैं आपके साथ share करूँगा तो friends ये पैनल का number है number आप यहां पे देख सकते हैं और ये पैनल जो है अभी बहुत ही ज्यादा market में चल रहा है हमें हर दो चार दिनों में जो है ये पैनल कोई ना कोई set में देखने को मिलता है 32 इंच में और आप देख सकते हैं ये single cough का पैनल है और इसके अंदर जो IC यूज हुआ है उस IC का number भी मैं आपको दिखाता हूँ यहां पे देखिए CKV सब लिखा हुआ है स्केलर के उपर ही CKV1, CKV2 यह सब लिखा हुआ है यहां पे और यह है इसका DC2, DCIC जो SM4186 है तो फ्रेंट्स आज हम इसी पैनल का थोड़ा डीप में जनकारी शेयर करेंगे आप सब के साथ यह एक साइड का CKV लाइन है यह गेट लाइन है एक साइड का राइट साइड का और यह दूसरा है लेप्ट साइड का तो आपको मैं थोड़ा नजदिक से CKV लाइन दिखा रहा हूँ ताकि फ्यूचर में अगर आपसे CKV लाइन कट करते समय अगर ट्रेक अगर कटने के बाद से बराबर न दिखाई दे तो आप इस वीडियो के मादेम से भी आप देख सकते हैं और अपना CKV लाइन को वापस रिजॉइंट कर सकते हैं कभी कभी होता ऐसा है कि फॉल्ट लेप साइड में हो और कटिंग राइट साइड में हो जाती है और कभी राइट के बदले लेप साइड से हो जाती है तो ये तो कट करने के बाद ही पता चलेगा आपको कि फॉल्ट लेप में था या राइट में लेकिन अक्सर आपको जो है इस डिस्पले में दोनों तरफ CKV लाइन में फॉल्ट देखने को मिलेगा तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 12 बोल्ट आपको जो है इस डिस्पले में मिल रहा है लेकिन यहाँ पर V1 जो है वो 0 दिखा रहा है इसका मतलब यह है कि 12 बोल्ट पैनल को तो जा रहा है लेकिन बूस्ट नहीं बन रहा है तो आप नजदिक से देख लिजे यहाँ पर कि जो V1 है उस पर आपको कोई बोल्टेज देखने को नहीं मिलेगा अगर हमारा डिस्पले सही होता और बुष्ट बनता तो यहाँ पर हमें 30 या 31 बोल्ट के आसपास में दिखाई देता जो अभी 00 दिख रहा है तो एक बार आप फिर से देख लें कि हमारा फ्यूज है और यहाँ पर 12 बोल्ट आ रहा है इस पैनल को तो जिन सेटों में नो डिस्पले का फॉल्ट है और उसमें अगर यह सैमसंग का पैनल लगा है तो जब डिस्पले नहीं आएगा उस समय कौन से कौन से वोल्टेज कहां पर बनते हैं वो मैं यहाँ दिखाने की कोशिस कर रहा हूँ आप सबको तो सबसे पहले तो फ्यूज पर आपको 12 बोल्ट मिल जाएगा उसके बाद 12 बोल्ट आपको यहाँ इस पी अप पर मिलेगा इस पी अप पर आपको 12 बोल्ट मिल जाएगा आप यहाँ देख सकते हो तो मैं आपको यही दिखाने की कोशिस कर रहा हूँ आप सबको कि नो डिस्पले में यहाँ पर कहां कहां पर कौन से वोल्टेज देखने को मिलता है जो मौजूद रहता है तो आपने 12 बोल्ट देख लिया 3.3 देख लिया और यहाँ पर आपको 1.8 बोल्ट मिलेगा यह बुस्ट नहीं बनने के बावजूद भी आपको यह जो है 12 बोल्ट 3.3 और 1.8 बोल्ट यह आपको इस डिस्पले में आपको मिलेगा CKV line अगर short है तो भी जो है आपको यह सब बोल्ट जे प्रप्त होंगे मिलेंगे जैसा कि इस set में आपको मिल रहा है और खास बात यह एक friends मैं थोड़ा एक चीज़ पर और आप लोग का ध्यान दिलाना चाहता हूँ यह जो capacitor के जैसा दिख रहा है एक्चुल में low ohms का register है जिस पे आप check करने जाते हैं तो बजर बजता है और बहुत सारे friends इसको जो है बजर की आवाज आएगी city बजएगा तो आप यह न समझे कि यह PF खराब हो गया है एक्चुल में यह PF के सकल में register है तो वो मैंने जो है अक्सर लोगों को गलतियां करते देखा है तो मैंने सोचा कि इस वीडियो में आप लोगों के साथ यह जनकारी share कर दूँ कि यह PF नहीं register है तो आएए friends अब मैं आपको इसमें ckv line के oms के बारे में जो है जनकारी देता हूँ और आपको दिखाता हूँ फ्रेंट ckv line पे resistance देखने के लिए आपको जो है set को off कर देना है पैनल पे supply नहीं होना चाहिए और तभी आपको चेक करना है फिलाल यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ कि जहां यह भी dd लिखा रहता है उसके सामने आपको मतलब उसके पास आपको पांच बोल्ट मिलेगा जोकि यह boost बनेगा तो भी उतना ही मिलेगा और hypedD जहां लिखा है ठीक उसके उपर आपको 5 बोल्ट मिलेगा और उसके बगल में आपको av horsepower मिलेगी जहां पे 2 pf लगा है यह आप देख सकते हो तो फ्रेंट्स ये तो हो गया कि बूस्ट अगर नहीं बन रहा है आपका समसेंग पेनल में तो कहां कहां पर कौन सा कौन सा बोल्टे जाएगा वो मैंने आप सब को दिखा दिया अब उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि गेट लाइन को स्क्रेच कर लेना है और स्क्रेच करने के बाद से आपको जो है CKV1 और CKVB1 पे जो है आपको जो है मीटर का प्रोब रखना है और देखना है कि आपको वहाँ पे कितना ओम्स सो हो रहा है तो जीसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें 315 ओम्स मीटर में आपको रीडिंग दिख रहा है तो हमारा CKV1 और CKV B1 में सौर्टिंग है जो 315 ohms का है तो friends जब इस पैनल में सौर्टिंग आता है तो उसके लिए आप सबको क्या करना चाहिए जिससे आपका पैनल ओके होगा वो मैं आपको next वीडियो में solution दूँगा और आपको जो भी suggestion दूँगा वो आपके बहुत काम आएगा तो friends आप अगर इस चैनल को subscribe नहीं किया अभी तक तो subscribe कर लें साथ में bell icon को press करके all notification set कर लें ताकि मेरा आने वाला हर वीडियो आपको देखने को मिले और सबसे पहले देखने को मिले और अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो like और comment करना न भूले और इस वीडियो को आप अपने print circle में भी share करें जो भी गुरूपों में आप रहते हो उन सब गुरूपों में share करें thanks for watching friends